दोस्तो आज 19 जुलाई 2017 है आज से रिलायंस जियो द्वारा निकाले गए ओफस की वेलिडिटी समाप्त हो रही है अर्थात जो समर सर्प्राइज ओफर और धन धना धन जैसे ओफर थे वो सभी ओफस आज से समाप्त होने शुरू हो गए है अलग-अलग तारीकों में शुरूआत होने के कारण किसी का यूजर प्लान 19 को तो किसी का 20 जुलाई को खत्म हो जाएगा या फिर प्लान के अनुसार थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है अब रिलायंस जियो के ओफस का फाइदा केवल प्राइम यूजर को मिलेगा प्राइम यूजर रिलायंस जियो अपने प्राइम यूजर के लिए बेनिफिट देता रहेगा लेकिन यदि आप प्राइम यूजर नहीं है तो आप इन सेवाओं का लाब नहीं उठा पाएंगे अर्थात यदि आप Reliance Jio के Prime User होना चाहते है तो आपको Reliance Jio से Prime Membership लेनी होगी Jio की Prime Membership आपको 19 रूपे में मिल रही है जो की 31 मार्च 2018 तक वैलिड रहेगी Prime User के लिए ज्यादा Benefit Company ने अपने Prime User और Non Prime User दोनों के लिए अलग-अलग प्लान दिये है जिनके पास Reliance Jio की Prime Membership हो उन्हें Jio की तरफ से सभी Benefit मिलेंगे लेकिन जो Prime User नहीं है वो Prime User वाले Office का लाब नहीं ले पाएंगे यानि की Prime User के लिए Benefit ज्यादा है फाइदा उठाने के लिए बने Prime User Company का कहना है कि यदि आप लोग Prime User वाली स्कीम का फाइदा उठाना चाहते हैं तो तुरंत Reliance Jio के Prime Member बने इसके लिए आपको Reliance Jio को 19 रूपे देने होंगे जिसके बाद आप Reliance Jio के एक Prime User बन जाते हैं जिसके बाद आप Reliance Jio की हर स्कीम का लाब उठा सकते हैं